अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. मैं हूं माही और आज की जो रेसिपी है वो है chana masala Gravy. Kale chane से हम ग्रेवी वाले मसाले चने बनाने वाले हैं। तो बहुत कम लोगों ने ये खाए होते हैं। तो बहुत से लोग होते हैं, ज़्यादातर लोग होते हैं वो सूखे हुए kale chane बना लेते हैं, चना चाट बना लेते हैं, लेकिन ऐसे मसाले वाले चने बहुत कम लोग बनाते हैं। और आप यकीन मानिए बहुत ज़बरदस्त होते हैं और बहुत ही आसानी से ये बन जाते हैं। तो एक बार इसे ट्राई ज़रूर करिएगा। तो ये वाली रेसिपी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। तो इसके लिए देखिए सबसे पहले हम ले लेंगे चने। चने मैंने यहाँ पर एक कप लिए हैं और एक कप मैंने चने लेकर उसे रात भर भिगो दिया था। सुबह को मैंने इसमें इसे कुकर में डाल के इसमें पानी डाला और एक चम्मच नमक डाल के इसे बॉईल कर लिया, जैसे कि आप सबको पता है कि कैसे बॉईल करना है। हाँ, यहाँ पर एक ट्रिक मैं आपको बता दूंगी जो मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि अगर आपने इसे रात भर नहीं भिगोया है तो एक से दो घंटे के लिए इसे गर्म पानी में भिगो दें और बॉईल करते वक्त नमक के साथ आप इसमें बेकिंग सोडा भी डाल दें। बस आपको यहाँ ध्यान रखना है कि आपको इसे जो चने हैं ना इसे ओवर कुक नहीं करना, मतलब पूरी तरह नहीं गलाना, सिर्फ नाइन्टी परसेंट गलाना है। दस परसेंट की आपको इसमें कसर छोड़ देनी है। वो क्यों छोड़नी है मैं आपको आगे बताऊंगी। तो अब हम इसे रख देंगे एक तरफ और अपना आगे का काम शुरू करेंगे। तो इसके लिए मैं लूँगी एक कुकर। कुकर में मैं डालूँगी तीन चम्मच तेल। तेल आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तेल गर्म हो जाएगा तो इसमें मैंने डाला है ज़ीरा, एक चम्मच मैंने ज़ीरा डाला है। एक मैं दालचीनी का टुकड़ा डाल दूँगी और बस एक दो तीन सेकंड के लिए इसे हम कड़कने देंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पर दो बड़ी प्याज ली हैं, उसे बारीक बारीक काट लिया था और वो प्याज हम इसमें डाल देंगे। प्याज़ों को बस आपको एक से दो मिनट के लिए फ्राई करना है तेज़ आंच पे। इसका कलर चेंज नहीं करना है, इसे गलाना नहीं है, सिर्फ एक दो मिनट के लिए फ्राई कर लेना है। जब ये एक दो मिनट हो जाएगा तो अब हम इसमें डालेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट और ये डाल के भी हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। अपने गैस को हम सिम कर देंगे और इसे थोड़ा सा भुनने देंगे। तब तक हम लेंगे दो टमाटर और तीन से चार हरी मिर्च। हरी मिर्च आप कम चाहें तो कम भी ले सकते हैं। और इसका बना लेंगे एक पेस्ट। पेस्ट बनके तैयार हो चुका है और फ़ौरन अब इसे भी हम डाल देंगे अपने प्याज़ों में। और इसे डालने के बाद जल्दी से इसे हम हिला लेंगे और इसके बाद हम गैस को थोड़ा सा बढ़ा देंगे। अब आप देखेंगे मसाले, देखिए आधा चम्मच मैंने नमक लिया है, आधा चम्मच हरी लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला और एक चौथाई चम्मच Chhole masala. नमक आप देखेंगे मैंने यहाँ पर अभी कम लिया है क्योंकि हमारे जो चने हैं उसमें भी नमक है। तो ये मसाले हम इसमें डाल देंगे।
और इसके बाद इसे मिला लेंगे जल्दी से। और मिलाने के बाद अब हमें इन्हें मसालों को अच्छे से भूनना है। तो भूनने के लिए हम इसमें चाहिए थोड़ा सा पानी, तो थोड़ा सा पानी इसमें डाल देंगे। और जितनी देर मसालों को भूनने के लिए लगती है आप लोगों को पता ही है, तो उतनी देर में आप इस मसाले को भून लेंगे। मतलब छः से सात मिनट आपको लगेंगे और आपका मसाला अच्छे से भून के तैयार हो जाएगा। तो अब हम मसाला भूनने के लिए छोड़ देते हैं और जब तक हमारा मसाला भुन रहा है तब तक हमारे जो चने हैं ना, चनों में हम थोड़े से चने अपने ग्राइंडर जार में ले लेंगे। ये देख, थोड़े से मैंने चने लिए हैं, एक चम्मच से थोड़े से ज़्यादा, और थोड़ा सा हम इसका पानी भी ले लेंगे। तो अब हम ये क्यों ले रहे हैं, इसका हमें बनाना है पेस्ट। अब ये है ट्रिक इस रेसिपी की कि इसका हमें पेस्ट बना लेना है। देखिए फाइन पेस्ट बना के हमें तैयार करना है। देखिए कितना अच्छा सा पेस्ट बन के तैयार हुआ है। अब ये हम डालेंगे अपने मसाले में, और ये डालने के बाद जो इसका टेस्ट निकल कर आएगा ना, और इसकी जो थिकनेस इसकी ग्रेवी में आएगी, जो जो मसाला करी आप बनाते होंगे तो उसमें छोले अलग और पानी अलग होता होगा ना, वो चीज़ इससे नहीं आएगी। तो ये इसकी सीक्रेट रेसिपी है, एक तरह से सीक्रेट इंग्रेडिएंट है इसका। तो आप ये इसमें, अब जो हमारा देखिए मसाला अच्छे से भुन चुका है, तेल छोड़ दिया है मसाले ने, तो अब हम इसमें अपना जो हमारे हमने चने पीसे थे ये हम इसमें डालेंगे। तो इसका ज़रूरी स्टेप है, ये आपको ध्यान रखना है, ये आपको ज़रूर करना है। अगर आपके अपने जो chana masala बना रहे हैं उसकी जायके को बढ़ाना है, अलग थोड़ा सा रेस्टोरेंट स्टाइल वाला अगर आपको जायका चाहिए तो ये स्टेप आपको ज़रूर करना है। तो जार में जो थोड़ा सा लगा रह गया था उसमें मैंने पानी डाल के वो भी इसके अंदर डाल दिया और अच्छे से मिक्स कर लिया। मिक्स करने के बाद आप देखेंगे तेल गायब हो जाएगा, क्योंकि अभी हम हो जाता है ऐसा, आप घबराए नहीं। अब हम इसे पका लेंगे और थोड़ा सा भून लेंगे। जब थोड़ा थोड़ा तेल अलग अलग होने लगेगा तो बस इतनी देर में आपका ये हो जाएगा तैयार। तीन से चार मिनट लगेंगे। अब हमारे जो चने थे वो हम चने इसमें डाल देंगे और साथ में उसका पानी भी हमें फेंकना नहीं है, वो पानी भी हमें इसे डाल देना है, क्योंकि हमें करी वाले बनाने हैं। तो हम अलग से पानी डालने से अच्छा है कि जो चने का पानी था वही हम इसमें डाल दें। अब इसमें मैं डालूँगी एक नींबू। नींबू डालना भी ज़रूरी है क्योंकि नींबू से बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है हमारे चनों में, तो ये ज़रूर डालें। और ये डालने के बाद फिर से इसे मिक्स कर दें और इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी Kasoori methi, इसे हमने अपने हाथों से क्रश कर लिया था, और थोड़ा सा धनिया पाउडर। अब ये चीज़ें हमारी सब चीज़ें इसमें जा चुकी हैं और अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम यहाँ पर देखेंगे, अगर आपको लगता है कि पानी की और ज़रूरत है, क्योंकि इतनी ग्रेवी हमें चाहिए तैयार और अभी हमें इसे पकाना है, तो थोड़ा सा पानी हमें और डालना पड़ेगा। और कितना आपको गाढ़ा रखना है, कितना पतला रखना है, ये आप पे डिपेंड करता है, तो आप अपने हिसाब से डालें। तो मैंने थोड़ा सा पानी और डाला ताकि इसे पकने के लिए पानी मिल जाए।
तो अब हमें क्या करना है, देखिए हम मैंने आपको बताया था कि चनों को थोड़ा सा हमें खड़ा छोड़ना है, सिर्फ नाइन्टी परसेंट गलाना है। तो अब हम यहाँ पर फिर से कुकर के ढक्कन को लगाएंगे क्योंकि अब हम इसे अच्छी तरह से गला लेंगे। अब यहाँ पर मैंने इसे छोड़ दिया। अब मैं पाँच मिनट के लिए नहीं, एक सीटी आने तक मैं इसे पकाऊंगी तेज़ आंच पे और उसके बाद मैं इसे हल्का कर दूंगी और पाँच मिनट के लिए मैं इसे पकाऊंगी सिंपल। देखिए अब ये मेरा हो चुका था और मैंने इसे छोड़ दिया था और जब इसका प्रेशर पूरी तरह निकल चुका है तब मैंने इसे खोला है। अब देखिए कितने अच्छे हमारे चने बनकर तैयार हुए हैं, देखकर ही अच्छे लग रहे हैं और इसकी कंसिस्टेंसी देखिए आप कितनी अच्छी आई है और देखकर ही आपके मुंह में पानी आ जाएगा। और अब आप इसे सर्व कर लें और बस तैयार है। इसके बाद कुछ नहीं करना, सर्व कर लें। सर्व करने के बाद आप इसे पूरी के साथ या पराठों के साथ या फिर ज़ीरा राइस के साथ, किसी चीज़ के भी साथ आप इसे सर्व कर सकते हैं। ये हर तीनों चीज़ों के साथ बहुत अच्छा लगता है या रोटी के साथ भी आपको अच्छा लगेगा। और बस इसको थोड़ा सा गार्निश कर लेंगे हम धनिया पत्ते से और थोड़ी सी इसके ऊपर हम रख देंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च इसके साथ बहुत अच्छी लगती हैं। आप चाहे तो प्याज भी रख सकते हैं, गार्निश आपकी मर्ज़ी के हिसाब से आप कर। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें इस रेसिपी को और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। वीडियो को लाइक करने से हमें अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर कर दिया करें। चलिए चलती हूँ, मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।